और चूँकि युद्ध वाला जो हलचल है वो लगातार जारी है, लेकिन ठीक है, हम लोग भारत में हैं और भारत में चूँकि चुनावी मौसम है तो सबका फोकस चुनाव पे है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
फिर भी देश दुनिया में क्या कुछ हो रहा है और ख़ास करके रन युद्ध वाली जो मैदान है वहाँ क्या चल रहे हैं, इसको लेकर हम आपसे बात करते हैं सर। और शुरुआत इजराइल और ईरान से ही करते हैं। चूँकि देखा जाए तो सर इजराइल और ईरान के बीच भी अब कहीं ना कहीं एक तरीके से घोषित युद्ध नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वार पलटवार का दौर जारी है।
बिल्कुल। जारी है।
ऐसे में सर इजराइल के लिए चुनौतियां जो है वो दो तरफा है, एक तरफ गाजा है, हमास है, दूसरी तरफ ईरान है। लेकिन सर कहा जा रहा था कि जो मिडिल ईस्ट है वहाँ तनाव बढ़ेगा, लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा है।
हुआ नहीं। बिल्कुल, बिल्कुल।
जैसा लग रहा था, जैसे हम बार बार आशंका जाहिर करते हैं कि बहुत ज़्यादा तनाव हो जाएगा, ये हो सकता है, वो हो सकता है, जितनी हवा थी उस तरीके का असर दिखाई नहीं दे रहा है सर।
नहीं दिया। बिल्कुल निगत, आपने ठीक कहा। देखिए जो आपने कहा कि अघोषित युद्ध जो है ईरान और इजराइल का आज से नहीं है, पहले से है।
हम्म। हम्म
देखिए उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ उन्यासी में जब शाह की सब सरकार बदली थी, रिवॉल्यूशन हुआ था ईरान का, उसके बाद से उन्होंने इजराइल को अपना दुश्मन माना कि ये जो है शैतान है।
हम्म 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 हम्म
अदरवाइज इनसे पहले देखिए इनका बड़ा अच्छा रिलेशंस थे आपस में, और तकरीबन शाह ऑफ ईरान के टाइम तो 40% इजराइल का जो ये ऑयल है वो ईरान से आता था।
हम्म
लेकिन उन्नीस सौ उन्यासी के बाद जो है 1979 के बाद ये इनका सो कॉल्ड अघोषित युद्ध शुरू हुआ।
हम्म
और ईरान जब से न्यूक्लियर पावर बनने के उसमें होड़ में आया और कंफर्म हो गया कि यूरेनियम उसके पास है और यूरेनियम को प्रोसेस भी कर सकता है, जो एक आ, पहला स्टेज होता है न्यूक्लियर पावर के लिए, तब से जो है वहाँ पर हलचल ज़्यादा बढ़ गई।
हम्म होड़ में आया, हम्म हम्म
चाहे मैं वहीं पर नहीं, मैं कहूँगा पूरे अरब देश में, अमेरिका से लेकर के और इधर इजराइल सबको, बिल्कुल, क्योंकि बाकी देश कोई वहाँ पर न्यूक्लियर पावर का सोच नहीं रहा था।
ईरान को लेकर जब जैसे ही न्यूक्लियर वाली बात पता चली,
ऑफ कोर्स Pakistan तो इधर है, उधर नहीं है। तो ये जो चीज़ थी ये एक बहुत बड़ी आ, मुश्किल सबके लिए थी और अघोषित युद्ध जो है वो चालू हो गया था और इसीलिए ईरान ने एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस बनाया था और आ, वो सपोर्ट कर रहा था पैलेस्टीन को। उसके लोग हौती हम जानते हैं उसके सपोर्टेड हैं, हिजबुल्लाह उसका सपोर्ट लेकर के है।
हमास को भी वो सपोर्ट करता रहा है।
हम्म हम्म।
तो इसने एक तरह से मैं कहूँ,
ईरान ने मतलब कुल में अगर टेररिज्म ग्रुप जो है उसको सपोर्ट करता रहा है।
हाँ, ये मतलब एक तरह से घेराबंदी करने की पूरी कोशिश उसने की थी और कर दी थी लगभग, अभी भी है इसके लिए। तो वो जो आप कह रहे हैं अघोषित युद्ध यही था जो कि चालू था, खत्म नहीं हुआ था।
हम्म हम्म।
लेकिन इजराइल की नज़र इनके जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स या न्यूक्लियर पावर बन रहे थे उसके ऊपर हमेशा रही है। और अभी लेटेस्ट हम ज़्यादा नहीं जाएं, इसमें जो अभी लड़ाई चल रही है अक्टूबर सेवन से, ईरान ने सपोर्ट किया है हमास को और उनके साथ है, इजराइल के खिलाफ है। और जो इजराइल ने का जो इन्होंने इजराइल ने डेमेस्कस में जो इजिप्ट में जो इनका एम्बेसी थी ईरान, वहाँ के जो एक एक्सटेंशन था उस पर अटैक किया, जहाँ इनके चार पाँच दो जनरल और बाकी पाँच छः लोग मारे गए थे ईरान के।
हम्म।
उसके बाद ईरान में भी इनकी हालत ज़्यादा वो थी, पब्लिक आउटक्राई था कि इसका बदला लेना चाहिए।
हम्म।
और आज से नहीं है, देखिए ईरान का आज से था, बहुत पहले से है कि ईरान जवाब दे नहीं पाता था, बैकअप था नहीं, बोलता जरूर था।
हम्म।
तो इस बार पब्लिक से लेके हर जगह था कि कुछ होना चाहिए, इनके जनरल्स ईरान के सारे थे इस पर कि होना चाहिए। तो उन्होंने ये एक्शन लिया, जो उन्होंने तकरीबन एक सौ पचासी मिसाइलें अपना ड्रोन्स फायर किए, तीस के आसपास तीस बत्तीस मिसाइलें थीं और बाकी जो है दूसरी क्रूज मिसाइल्स थी और बाकी मिसाइल्स कुल मिलाकर के तीन सौ के आसपास फायर किया। डिटेल तो किसी ने नहीं दिया, इजराइल ने, अमेरिका ने यही बताया कि भाई 99% तबाह कर दिया गया। और हो भी सकता है क्योंकि कोई नुकसान नहीं हुआ इजराइल में जो देखा गया।
हम्म।
ऑफ कोर्स एक जरूर था कि जो नेतन्याहू इनका मेन एयर बेस है वहां तक इजराइल की पहुंच हो गई थी।
बिल्कुल।
अब देखिए दोनों के बीच का जो एरियल डिस्टेंस है इजराइल और ईरान का, वो 1500 किलोमीटर है।
हम्म। हम्म।
और इस जो अभी मिसाइल्स हैं जो इस्तेमाल किया आ, अपना ईरान ने, उसकी रेंज 1700 किलोमीटर के आसपास है, मतलब वो कवर कर सकता है पूरा इजराइल को।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो ड्रोन्स इसने अभी इस्तेमाल किए, पहले तो शाहिद 136 हम जानते हैं जो इसने दिया हुआ रूस में बहुत इस्तेमाल हुआ, अब शाहिद 238 238 जो ड्रोन है उसका भी इन्होंने वहाँ सफल बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल किया।
हम्म। हम्म।
कहा जा रहा है कि रेंज दो सौ तीन हज़ार किलोमीटर तक हो सकती है, तो मगर कहने का है कि ये यूज तो किए हैं, भले वो मारे गए जैसे भी हैं।
बिल्कुल।
अब इसमें देखिए अगर हम इससे इसके बाद पहले देखेंगे इजराइल का, लेकिन नुकसान भले ज़्यादा ना किया इजराइल ने, अपने वेपन की टेस्टिंग तो कर ली।
बिल्कुल।
दूसरा रीच उसने दिखा दी अपनी कि मैं यहां तक पहुंच सकता हूं, और सबको, सिर्फ इजराइल को नहीं, अरब देशों को, चीन रूस जो इसकी तरफ हैं, और अमेरिका को भी कि हम कहां तक पहुंच सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा <clears throat> उसने ये भी देख लिया कि इनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है इजराइल का या अमेरिका के, ये इजराइल अमेरिका नाटो, वो कितना इफेक्टिव है, वो भी देख लिया।
हम्म।
ठीक है, इसके 99 मारे गए हैं, वो अलग की बात है, लेकिन उसको पता तो लग गया ना। और ये भी मेरे ख्याल से हर एक आदमी चाहे हर एक को पता करता है कि इसमें लूप होल कहाँ है, कहाँ बीच में है जहाँ पर हम उसको आ, निकल सकते हैं वहाँ से।
हम्म।
तो ये भी एक चीज़ है जो यहाँ पर इन्होंने किया, जो इन्होंने ऑप ट्रू प्रॉमिस बोला, तो ये चीज़ ईरान ने तो दिखा दी।
बिल्कुल।
अब उसके बाद जो एक्सपेक्टेड था, एक्सपेक्टेड क्या था, आ, अमेरिका और बाकी तो बाकियों ने कहा कि भाई एस्केलेशन नहीं होना चाहिए, और इन्होंने इनफैक्ट बाइडन ने तो ये भी बोल दिया था नेतन्याहू को कि भाई आप तो जीत गए हो क्योंकि आपने 99% तो तबाह कर दिए उसके, कोई आपको कुछ हुआ नहीं, आपको तो विन सिचुएशन है आपके लिए, आप जीते हो, कुछ मत करो।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपको पता है कि नेतन्याहू तो रुक नहीं सकते थे, खुद उनकी पॉपुलैरिटी पंद्रह परसेंट हो गई है अपने देश में।
हम्म।
जो ये लेके आए थे कि हम जो है इजराइल की सिक्योरिटी पूरी इंश्योर करेंगे, वो बल्कि और ज़्यादा नुकसान हो रहा है। छः महीने सात महीने लड़ाई हो रही है, वहाँ कुछ नहीं हो पाया इतना खास। ईरान और ईरान ने अलग से वो कर दिया, और पहला डायरेक्ट अटैक है।
हम्म। ईरान और इजराइल का।
बिल्कुल, आप जो पहले कह रहे थे, पहले अघोषित था, कहीं ना कहीं होता रहता था, लेकिन अब ये सीधा था, सीधी पहली बार हुआ है इतने सालों में।
हाँ।
तो ये एक नई चीज है।
दोनों ने एक दूसरे पे डायरेक्ट अटैक किया है।
बिल्कुल, दोनों ने एक दूसरे पर डायरेक्ट अटैक किया है, और हम देखेंगे आगे कि इसका क्या इम्प्लीकेशन हो सकता है। लेकिन देखिए, ये 1700 जो किलोमीटर की हम बात कर रहे थे, जो मिसाइल चली ईरान की, सात मिनट टोटल लगे हैं। तो आप समझ लीजिए कि कितनी जल्दी रिएक्शन टाइम कितना कम है और कैसे ये आगे युद्ध चल सकता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूं दर्शकों को, देखिए फरवरी 2024 में इस साल ईरान ने एक एक्सरसाइज की थी, अपनी वॉर एक्सरसाइज की थी, जिसमें उन्होंने प्रैक्टिस किया था ये कि किस तरह टारगेट कर सकते हैं इजराइल के, खासकर इनका एक पामाचिम पामचिम इसका एयरबेस है इजराइल का, उसको भी इन्होंने <clears throat> उसको सेंटर बनाया था, उसके ऊपर प्रैक्टिस लिया था।
हम्म। हम्म।
तो कहने का मतलब है कि ये ऐसे नहीं है कि उन्होंने एक बैग कर दिया, ये प्लान्ड था, प्रैक्टिस था, दोनों की तरफ से प्लान्ड और प्रैक्टिस था, और ये तब जाकर के हुआ।
दोनों की तरफ से प्लान था। हम्म।
अब ईरान को जो आप बात करते गेन क्या हो रहा है ईरान को, देखिए पॉलिटिकल गेन है। पॉलिटिकल गेन दो तरफ से मैं कहूँगा, अपने देश में है कि लोगों का मोराल बढ़ा है कि भाई हमने तो कर सकते हैं, हम अभी तक हम सब डर रहे थे इनसे।
हम्म।
अरब देशों में भी, और ख़ास करके जो आप बात कर रहे थे मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनमें उनमें उनको जो है ईरान में कॉन्फिडेंस आया है कि भाई इसकी मिसाइलें ये कर सकता है, हमारी मदद कर सकता है।
हम्म। हम्म।
मिलिट्री मिलिट्री जो है देखिए, कंपेयर करें सिर्फ आप इसकी मिलिट्री देखिए, दोनों की काफ़ी फ़र्क है। एक लाख सत्तर हज़ार मिलिट्री है इजराइल की जो स्ट्रेंथ है ऑलरेडी स्टैंडिंग आर्मी की, और इसकी जो है करीब साढ़े चार पाँच लाख के आसपास है, तो फ़र्क वहाँ है।
हम्म।
लेकिन हालांकि लैंड वॉरफेयर नहीं है कि ज़मीनी लड़ाई तो है नहीं, तो उससे इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मोराल पर फौज के काफ़ी फ़र्क पड़ता है। उन्होंने देखा कि हम तो ये काम कर सकते हैं। इकोनॉमिक देखिए, इकोनॉमिक में दोनों चीज़ें थी कि अब ईरान एक देश बन गया है जो अपने ड्रोन्स और मिसाइल्स एक्सपोर्ट कर सकता है, दूसरे देश भी ले सकते हैं, रूस तो ले ही रहा है, बाकी देशों के लिए भी है, सस्ता और टिकाऊ मिल जाएगा यहाँ से, तो एक वो है।
हम्म। टिकाऊ।
लेकिन इसका नेगेटिव वो है कि अगर सैंक्शंस लगे तो मुश्किल हो जाएगा, जो अमेरिका ने बोल रखा था। तो ये लिए जो है ये थोड़ा सा दोनों दोनों तरफ है, क्योंकि इकॉनमी ऑलरेडी बहुत डाउन है ईरान की, उनका इन्फ्लेशन पैंतीस परसेंट के आस पैंतीस चालीस परसेंट के बीच में है, तो सस्टेन करना इतना आसान नहीं है जो है इसके हिसाब से।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब <clears throat> इजराइल का सात अक्टूबर से देखिए रिलेंटलेस चल रहा है वो, उसमें क्या गेन हुआ है क्या नहीं हुआ, हालांकि इजराइल कुछ बताता है नहीं।
हम्म।
कभी इजराइल ने जो अभी अटैक ईरान पर किया, इजराइल ने आज तक नहीं बोला है कि इजराइल ने किया।
हम्म।
ये तो अमेरिका से और बाकी देशों का न्यूज़ है, सबका है कि भाई इजराइल की इजराइल ने फायर किया वहाँ पर, और इन्होंने अपनी मिसाइल्स फायर की हैं, ड्रोन्स फायर किया उन्होंने।
हम्म।
आ, कितने एग्जैक्टली कौन से कितने किए कंफर्म तो ये नहीं हुआ है, लेकिन ये ज़रूर है कि इनकी मिसाइल्स जो इस्फादा वाला जो इनका एरिया है, मिलिट्री बेस है ईरान का, और उसके आसपास न्यूक्लियर रिएक्टर्स भी हैं इनके, तो वहाँ भी एक इन्होंने भेजा है, मतलब मिसाइल गई है और गिरी है वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
हालांकि इन्होंने एक बहुत मेजर अचीवमेंट था कि एस थ्री हंड्रेड जो एयर डिफेंस सिस्टम था, जहाँ जो रूस से ईरान को मिला है, वो इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया।
हम्म।
जबकि हालांकि रूस ने एस फोर हंड्रेड बना लिया है, भारत को भी दिया है एस फोर हंड्रेड, और, और ज़्यादा वो है, लेकिन माना जाता था कि एस थ्री हंड्रेड भी जल्दी, हाँ जल्दी नहीं होता है, बट इन्होंने दिखा दिया है करके।
कम नहीं है।
तो ये दो चीज़ें मैं यहाँ पर वो करना चाहता हूँ। आप ये देखिए, दोनों ने एक दूसरे पर मिसाइल्स दागे, ड्रोन्स दागे, सारा कुछ किया, लेकिन दोनों ये कह रहे हैं कि हम एस्केलेशन नहीं चाहते, आगे नहीं बढ़ना चाहते।
हम्म। हम्म। दोनों लड़ाई नहीं चाहते।
दोनों ये कह रहे हैं, रादर मैं कहूंगा किया कि उन्होंने कोई डैमेज नहीं किया किसी का,
हम्म।
<coughs> ना ईरान ने डैमेज किया इजराइल में कुछ, और ना इजराइल ने ईरान में डैमेज किया किसी भी चीज का।
हम्म।
दोनों ने जो मेन मिसाइल्स की बात की है वो उनके इजराइल के एयर बेस के पास हुई और इनके मिलिट्री बेस के पास हुई।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है कि ये जो हम बात कर रहे थे, क्या ये प्री प्लान था कि इन्होंने ऐसे ही फायर किया कि भाई ठीक है हम दिखावे के लिए कर रहे हैं कि हम यहाँ तक पहुंच सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और ऐड कीजिए इसमें, अगर कोई आप फायर करते हैं तो आप क्या सबको बता के करते हैं? भाई आप तो सरप्राइज सरप्राइज एलिमेंट चाहेंगे ना।
हम्म हम्म।
ईरान ने ऑलरेडी अमेरिका को बता दिया बहत्तर घंटे पहले, बाकी देशों को कि हम फायर करेंगे, तो नेचुरली पूरी एडी सिस्टम तो एक्टिव होनी थी।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
और उसमें जो बात आई उन बहत्तर घंटों की जो अंदरूनी कहानी है कि फ्रांस, इंग्लैंड और अमेरिका ये सारे मिल करके इन्होंने पूरी एडी सिस्टम्स उन्होंने एक्टिवेट किए। कंट्रोल मेरे ख्याल से फ्रांस में था इसका, जहाँ से पूरा उन्होंने कंट्रोल किया सारा कुछ।
हम्म।
तो ये सिस्टम नॉर्मली ऐसा तो कोई करता नहीं है।
हम्म।
इजराइल ने भी बोला कि हम करेंगे, जबकि सब लोग कह रहे थे नहीं करेगा, लेकिन उन्होंने भी किया। तो मेरे कहने का मुख्य ये है कि ये चीज़ दोनों ने मेरे मुझे लग रहा है कि दिखा दबाव बनाने के लिए ज़्यादा है।
दबाव बनाने के लिए,
और जो आप कह रहे थे वो अघोषित वाला थोड़ा घोषित घोषित हुआ है, लेकिन डैमेज कुछ नहीं है।
डैमेज कुछ नहीं,
अदरवाइज कोई एम नहीं है, कोई युद्ध नहीं है।
जब डैमेज नहीं तो युद्ध नहीं।
वही बिल्कुल अघोषित जो आपने कहा, तो हम इसको भी डायरेक्ट तो है लेकिन अघोषित में ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
एक चीज सिर्फ है जो हम कह रहे थे कि पहला डायरेक्ट है तो कैपेबिलिटी इनके पास है वहां पहुंचने की, कितने वॉरहेड
हम्म। अगर घोषित युद्ध रहता तो फिर दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे पे भारी पड़ते और नुकसान ज्यादा होता।
बिल्कुल पढ़ते हैं। <coughs> देखिए उसमें एक चीज और है, अगर न्यूक्लियर रिएक्टर पर आप फायर करते हैं तो वो चीज रुकती तो नहीं ना, वो काफी आगे बढ़ सकती थी।
नहीं।
तो ये एक दो चीजें ऐसी हैं जो कि थोड़ा सा आ, सोचने वाली हैं कि ये क्यों, इससे फायदा किसका हुआ, क्या हुआ।
हम्म।
मैं आ, मैं एज ए मिलिट्री मैंने कहूंगा कि डेटा दोनों ने काफी इकट्ठा कर लिया, जो बहुत जरूरी है सर, हर एक चीज भविष्य के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल, भविष्य के लिए
ये भी कि क्या हम इंप्रूवमेंट करें,
कहाँ कमी है, कहाँ ज्यादा है।
क्योंकि आपने अघोषित किया, घोषणा कर दी ईरान ने और अपने तो नहीं की होगी। मेरे ख्याल से मुझे पूरी पूरा यकीन है कि ये मॉनिटरिंग चीन और रूस ने भी की होगी कि भाई इनके एडी सिस्टम्स जो हैं कैसे काम कर रहे हैं, और एक बहुत बड़ा डेटा मिलेगा रूस और चीन को आगे के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये एक चीज है जो कि मुझे लग रहा है कि इसका एम दोनों के लिए हुआ है। ऑफ कोर्स इन इजराइल या मैं कहूँगा नाटो अमेरिका के लिए हुआ कि कैसे मिसाइल्स 99% कर दी, तो कैपेबिलिटी कैसे और बढ़ाएं कि यहाँ पर और आगे रोकें जो कि इन्होंने थोड़ा अंदर आके रोकी है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो इसकी है। देखिए इम्प्लीकेशंस यही हैं बेसिकली, रीच इन्होंने देख लिया। लेकिन मैं ये कहूँगा कि देखिए अभी तक जो आप कह रहे थे अघोषित तो फिर भी चल रहा था, अगर डायरेक्ट वॉरफेयर इस तरह घोषित हो गया तो ये जो है बहुत बड़ा मुश्किल आएगा।
हाँ।
और इसीलिए देखिए अरब वर्ल्ड भी अभी दो हिस्सों में बटा हुआ है, खुल करके कोई सपोर्ट में नहीं आया है, ना इजराइल के ना ईरान के।
ईरान के।
लेकिन खुल करके जो आठ देश ऑलरेडी ईरान के साथ संबंध बना चुके थे, सॉरी इजराइल के साथ, वो इजराइल को छोड़े भी नहीं है, वो भी चल रहे हैं।
हम्म।
हालांकि वो कह रहे हैं कि भाई ये नहीं होना चाहिए, गलत हो रहा है, लेकिन वो भी उनके साथ हैं।
ईरान अपना इधर वर्चस्व दिखाने के लिए, हाँ एक मौका जरूर मिल गया ईरान को अपना, अपने इलाके में वर्चस्व दिखाने का कि हम ये कर सकते हैं, दूसरे देश जो हैं उनको क्षमता है।
बिल्कुल, हाँ। मेरे पास क्षमता है।
और ये एक डर का भाव शायद, शायद उनके जो कॉन्टेम्प्रेरीज हैं, जो अरब वर्ल्ड के लीडर बनना चाहते हैं, सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, उनके लिए एक वार्निंग टाइप भी दिया इसने, हम ये कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
देखिए सऊदी अरेबिया तो काफ़ी समय से कोशिश कर रहा है कि एक अमेरिका का बेस उसके यहाँ रहे सुरक्षा के लिए, यूएई में तो है ऑलरेडी है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये एक जियोपॉलिटिकल जो सिचुएशन है ये वहाँ बदल रही है। अब जो है कंसंट्रेशन सिर्फ इजराइल हमास के लड़ाई पर नहीं रह जाएगा, अब जो कंसंट्रेशन है, जो स्ट्रेटेजिक इश्यूज हैं और जो आगे बढ़ेंगे मिडिल ईस्ट में, उस पर कंसंट्रेशन रहेगा। इजराइल अपनी क्षमता कैसे बढ़ाता है और ईरान, देखिए ईरान आज भी, इजराइल के पास आ, करीब 2000 के आसपास मिसाइल्स हैं, ईरान भी तकरीबन 5000 के आसपास कैपेबिलिटी है उसके पास, मिसाइल्स जो हैं उसके पास, और कैपेबिलिटी है और बढ़ा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसका होड़ अब इस रीजन में बढ़ेगा। अमेरिका और वेस्ट को अपनी सुरक्षा के लिए जो बेसेज हैं इनके,
हम्म।
उसमें अपने आप को और सुरक्षा उनकी बढ़ानी पड़ेगी। कैसे मिसाइल्स और बाकी चीज़ों को वो कर पाएंगे, काट पाएंगे। जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, हौती जो तो मेन है, अब जो छोटे मोटे भी देखिए काफ़ी हैं, वो कैसे आगे आते हैं, वो ईरान कैसे, ईरान का साथ देते हैं, ईरान देता है।
हम्म।
<clears throat> दूसरी चीज़ देखिए <clears throat> इकॉनमी पर भी देखिए बहुत फ़र्क पड़ना है।
बिल्कुल।
सैंक्शंस लगे हुए हैं ईरान के ऊपर, लेकिन ऑयल का क्या होगा, ऑयल प्राइसेस बढ़ रही थी, हालांकि अभी फिर कंट्रोल में आ गई हैं।
हम्म।
अब ईरान की करेंसी का वैसे ही बुरा हाल है सैंक्शन की वजह से। <clears throat> डायरेक्ट वार नहीं भी हो, लेकिन अब जो है, जो आप कह रहे थे अघोषित जो क्लैंडस्टाइन होता है, मतलब जो हम इंटेलिजेंस सोर्सेज और बाकी अपने उनके एजेंट्स के थ्रू काम करते हैं, वो बढ़ेगा।
हम्म।
जो मोसाद और हिजबुल्लाह और हौती ये सब ये अपनी कार्रवाई ज़्यादा बढ़ाएंगे। और लड़ाई ईरान और इजराइल ना हो के हो सकता है इनकी जो एसेट्स हैं, इनके जो दूसरी दूसरे देशों में जो हैं वहाँ भी ये चीज़ें वहाँ इस हिसाब से बढ़ सकती हैं।
पर्दे के पीछे वाली लड़ाई हो सकती है।
तो <clears throat> मिलिट्री बेसेज, लार्ज जो एयर बेसेज हैं, इनकी सिक्योरिटी अब जो है दोबारा इन लोगों को सबको देखनी पड़ेगी।
बिल्कुल।
डिफेंस सिस्टम्स कैसे होंगे, अगर एस थ्री हंड्रेड चला गया, डिस्ट्रॉय हो गया, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो उसमें कमी है, ये देखना पड़ेगा।
हम्म।
और जो सरप्राइज एलिमेंट है, हो सकता है उससे 99% नहीं होते अगर इजराइल ईरान ने नहीं बताया होता, वो भी एक चीज़ देखने वाली है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन डिस्ट्रॉय तो हुए, एक सिस्टम्स ने कर दिया, आयरन डोम या लेजर बीम जो इनकी थी उसने तो कर ही दिया।
हम्म।
तो ये जो चीज़ें हैं कुछ देखनी है। और ईरान जो है अब न्यूक्लियर बॉम्ब के नज़दीक जाएगा, कैसे भी हो, सैंक्शंस के बावजूद वो पूरी कोशिश करेगा, बढ़ेगा।
न्यूक्लियर के न्यूक्लियर वॉर की तरफ बढ़ेगा।
न्यूक्लियर, मैं कहता हूं कैपेबिलिटी की तरफ बढ़ेगा कि वो कैपेबिलिटी किसी तरह हासिल करे, क्योंकि ऑलरेडी कहा जा रहा है कि इजराइल अघोषित न्यूक्लियर पावर है, अस्सी के आसपास उसके पास न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, लेकिन आ, कोई घोषणा, मैंने कहा कि इजराइल तो पहले भी नहीं करता और अभी भी नहीं करता है।
हम्म।
चीन और रूस डायरेक्ट तो इसको न्यूक्लियर इसके प्लान में सपोर्ट करेंगे नहीं ईरान के, क्योंकि चीन और रूस दोनों नॉन प्रोलिफरेशन स्टेट्स हैं, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी वो तो नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो बचा कौन, वो हम जानते हैं, चाहे वो नॉर्थ कोरिया हो चाहे Pakistan हो, कटोरा इन्हीं के उसमें है। तो ये जो कुछ चीज़ें हैं ईरान की तरफ हैं, लेकिन अमेरिका और वेस्ट की तरफ भी बहुत इंपॉर्टेंट वो है कि इजराइल को वो छोड़ नहीं सकते।
बिल्कुल।
जो कुछ और अरब देश हैं जिनको इससे डर है, थ्रेट है, बड़ी है ईरान से, उसके लिए भी सिक्योरिटी उनको आ, मजबूत करना पड़ेगा।
हम्म।
और अमेरिका ने बोला तो था वो सैंक्शंस लगाएंगे और ईरान पर, लेकिन लगाया नहीं उन्होंने, रीजन नहीं दे करके डैमेज नहीं हुआ, कुछ खास ऐसी चीज़ें नहीं हुई।
हम्म।
लेकिन ये जो जियो स्ट्रेटेजिक, ये जो रणनीतिक वहाँ का माहौल है वो ज़रूर बदल गया है।
बिल्कुल।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।